असलाम वालेकूम वीवर्स कैसे हैं आप सब तो आज तोरी की सबजी लेकर आई हूँ आपके साथ शेयर कर रही हूँ वह तो बहुत एजी बहुत यमी बनती है तो तोरी को मैंने काटके रख लिया है प्यास अद्र लसन का पेश टुमाटर और हरी मिर्च आपके सामें जो है और यह स्टील के बरतल में मैंने सिजाई हूई है तो यह विले स्टाइल के कुगिंग जो है चुलए पर ही बढ़ेंगी आप देह रहे हैं यह हमारा भाहिर का छुलए है साथ में तंदोर है तोब इसको बनाते हैं त्याल करते हैं युथ मैंने चुले की आफ जला ली है औ तो पहले हम इसमें प्यास फ्राइब करेंगे जैसे आम मसाला बनाते हैं हम सबजियों के लिए अच्छे से प्यास को फ्राइब करके तो इसको सुनहरी होने देना है थोड़ा सा तो यह चुला आग का बाहिर है और जो पहले जिसमें मैं कोकिंग करती हूं वो अंदर किच्छन में है चुला इस तरह से बाहिर भी हमने चुला रखा हुआ है तो यह प्यास नहरी हो गए है ट्रमाटर और हरी मिर्च को साथ में फ्राइक कर लेते हैं ठोड़ा सा ओर्सा देरग कर लेंगे ज़?! ताल तालब की साथ में प्राइक कर लेंगे ॉ pó तो ये अच्छे से बुणा गया है मसाला इसके अंदर हम लाल मिश डाल देते हैं जमाच और नामक जमाच और हल्डी आल जमाच अब हस्भी जैका लाल मिर्च और नमक रख सकते हैं इसको त्यार कर लेते हैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो फ्रेंड कैसे लग रही है आपको ये रैस्पी चुले पे जो सालम बन रहा है तो जो न्यू प्रेंड है मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कीजिए मेरी वीडियो को शेयर कीजिए और कामें में लाज़ने बताएं मेरी प्रेंड के कैसे लगी आपको ये दोरी की रैस्पी तो इसी तरह से कवर के केप अपने के लिए रख देंगे और ये दिस जाओ से के लिए रख ऑब से के ये लाख गलाव से